नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज के इस दूसरे संशोधित संपादकीय विश्लेषण के सत्र में जो Growth Mount UPSC द्वारा प्रायोजित है। जैसे हमें मालूम है कि पहले सत्र में हमने टाइम्स ऑफ इंडिया का एक महत्वपूर्ण लेख के बारे में देखा, वैसे ही ये द हिंदू से महत्वपूर्ण लेख है जो हमारे पड़ोसी और आजकल हमारे सबसे प्रथम कक्षा के दुश्मन यानी चीन के साथ संबंधी है। तो परीक्षा दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, मगर वैसे भी भारत के लिए, भारत के नागरिकों के लिए भी ये थोड़ा महत्वपूर्ण मुद्दा है, जिस मुद्दे पर यहाँ इस लेख में इस लेखक के द्वारा चर्चा हुई है। लेख को देखेंगे, अच्छा खासा संशोधन है, मगर एक बात यहाँ मैं आपको कहना चाहूँगा कि प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से ये थोड़ा कम महत्वपूर्ण है, मगर मुख्य परीक्षा की दृष्टि से ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लस हमें यहाँ से कई सारे विचार भी मिले हैं, कई सारी नीतियाँ भी मिली है। On the other side of the cover you can see ऊपर हमारा बॉर्डर एरिया है भारत और चीन का, यानी कि पेंगोंग लेक में दृश्यमान है, और नीचे जो दिसंबर 2020 में जो शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मीटिंग हुई थी उसके साइडलाइन पे भारत की रशिया और चाइना दोनों के साथ मीटिंग हुई थी। तो ये इसका ही फोटोग्राफ है। तीनों देशों के प्रतिनिधि है और तीनों देशों के काउंटर पार्ट ही है, यानी कि समकक्ष प्रतिनिधि है। जैसे हमारे यहाँ फॉरेन मिनिस्टर है एस जयशंकर, वैसे ही बीच में रशिया के फॉरेन मिनिस्टर है और साथ ही में चीन के भी जो फॉरेन मिनिस्टर है वो हमें दृश्यमान है। तो इन लोगों के बीच में शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के साइडलाइन में द्विपक्षीय त्रिपक्षीय मीटिंग हुई थी, जिसका आधार यह लेखक ने आज लिया है, तो इसलिए हमने यहाँ इस फोटो को रखा है। देखेंगे लेख, लेख की शुरुआत इस तस्वीर से करेंगे जो हमें यहाँ दृश्यमान है। ये आज के दिन छपा हुआ लेख है, मुकुल सनवल के द्वारा लिखा हुआ है। बहुत ही अच्छे लेखक है और फॉर्मर यूनाइटेड नेशन के डिप्लोमेट है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा गहन संशोधन है यहाँ पर। जैसे मैंने आपको बताया कि प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा कम महत्वपूर्ण है, वहीं जो मेंस है, जो हमारी मुख्य परीक्षा है, उसकी दृष्टि से काफ़ी अच्छा महत्वपूर्ण लेख है। इस पूरी चर्चा को हम लोग दो चरणों में देखने का प्रयास करेंगे, जिसमें से सर्वप्रथम चरण रहेगा निष्कर्ष का, कि लेख कहना क्या चाहता है, लेख का मूल उद्देश्य क्या है, साथ ही में लेख की महत्वपूर्ण बात है। ठीक है, ये लेख ही अपने आप में इतना अच्छा संशोधन है कि हमें हमारा जो संशोधन है वो जो है लाने की ज़रूरत ही नहीं है। सारे जो इनपुट्स जो हमारे द्वारा दिए गए हैं वो इनपुट्स राइटर ने ही अपना आप दे दिए हैं, तो उस तरह भी ये बहुत ही अच्छा लेख है। तो देखेंगे लेख की शुरुआत निष्कर्ष से करेंगे। देखिए, निष्कर्ष में देखना है कि आज पूरा जो विश्व है वो मल्टीपोलर होने जा रहा है। ठीक है, और इस मल्टीपोलर विश्व के होने के लिए जो कोई अनिवार्य चीज है वो है मल्टीपोलर एशिया।
मल्टी पोलर एशिया। तो इस परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए भारत और चीन के संबंधों की चर्चा की गई है। ठीक है, यहाँ बॉर्डर डिस्प्यूट्स इत्यादि चीज़ों की भी बात की गई है, मगर जो कोर इश्यू है इस चर्चा का, आज का जो कोर मैटर है वो ये है कि मल्टीपोलर एशिया मल्टीपोलर विश्व की ज़रूरियात है। तो मल्टीपोलर एशिया के परिप्रेक्ष्य में भारत चीन के संबंध कैसे रहेंगे ये हमें देखना है, क्योंकि एशिया हमें मालूम है बहुत ही बड़ा कॉन्टिनेंट है, बहुत ही बड़ा खंड है, इतना बड़ा है कि दोनों अपनी सुपीरियरिटी मेंटेन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई एक ही सुपीरियर हो सकता है, दोनों अपनी सुपीरियरिटी अलग-अलग क्षेत्रों में अपने अपने क्षेत्रों में मेंटेन कर सकते हैं। तो यहाँ लेखक के द्वारा उस बात पर ही बल दिया गया है कि भारत और पाकिस्तान एक दूसरे के कॉम्पिटिटर बनने चाहिए जो आज राइवल बन के बैठे हैं। तो इस बात से ही लेखक को आपत्ति है और इसको ही लेखक ने सुलझाने का प्रयास किया है। साथ ही में यहाँ यह भी कहा गया है कि जब भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी या सबसे बड़ा कहना उचित रहेगा, सबसे बड़ा अर्थतंत्र बनने जा रहा है और आने वाले भविष्य में ये दूसरे क्रम पर भी आ सकता है, पहले नंबर का भी बन सकता है सबसे बड़ा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसे माहौल में भारत की जो नीति है, रणनीति, विदेशी नीति या विदेश नीति कह लीजिए, वो सुस्पष्ट होनी चाहिए, वो सुस्पष्ट होनी चाहिए। इट शुड बी क्लेरियन, वरना हम लोग टिक नहीं पाएंगे, हमारी प्रगति जो है वो टू द फुल एक्सटेंट नहीं हो पाएगी जितना हमारे में सामर्थ्य है या पोटेंशियल है। तो यही बात यहाँ लेखक ने की है। तो इस पूरे सिनेरियो को हम लोग लेख के निष्कर्ष के रूप में देख सकते हैं। अब आगे हमें देखना है इस लेख की महत्वपूर्ण बातें, जिसमें लेखक ने कई सारे बिंदुओं को हमारे सामने रखने का प्रयास किया है। मेनली लेखक ने दो विभाग किए हैं, जिसमें से प्रथम विभाग है नॉन फिनेंशियल, वहीं जो एक और विभाग है वो है फिनेंशियल। लेखक ने बोला है कि भाई नॉन फिनेंशियल विश्व में क्या सिनेरियो है और फिनेंशियल यानी कि वित्तीय विश्व में क्या सिनेरियो है, China का दबदबा, China का प्रभाव कितना है। तो यहाँ हमें यही देखना है, शुरुआत करनी है नॉन फिनेंशियल से, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे कि भारत को यहाँ दो देशों की बात की गई है, जिसमें से एक है रशिया और एक है यूएसए। ठीक है, तो भारत को अब अपनी भावी नीति ऐसी गढ़नी चाहिए कि जो एक संतुलन पैदा करे भारत के और रशिया के संबंध में और भारत के और यूएस के संबंध में, क्योंकि अब यहाँ यूएस में बाइडेन प्रशासन आ गया है। अब ये बाइडेन प्रशासन अपने आप ही शांतिपूर्ण है, शांति का हिमायती है, तो ये क्या करेगा, ये चीन को एक दुश्मन के रूप में नहीं मगर एक प्रतिस्पर्धी के रूप में देखेगा। जो आज ट्रंप का प्रशासन आज दिन तक उसे दुश्मन के रूप में देखते आया था, वो अब बाइडेन प्रशासन के द्वारा एक प्रतिस्पर्धी के रूप में देखा जाएगा। तो यहाँ दुश्मनी कम होने के चांसेस है चीन के साथ। साथ ही रशिया की अगर बात करें तो रशिया हमारा स्ट्रेटेजिक एंड प्रिविलेज पार्टनर रहा है, प्रिविलेज्ड पार्टनर। तो ये भी यहाँ बहुत ही अच्छी बात है। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर हम हमारे इंडियन मिलिट्री के इक्विपमेंट्स देखें और ये इक्विपमेंट्स कहाँ से लाए जाते हैं, अगर उन आंकड़ों पर हम लोग गौर करें तो हम ये निष्कर्ष तक पहुँच सकते हैं कि one by three of our defence equipments are being supplied by Russia alone. ठीक है, और ये बात अमेरिका को भी पसंद नहीं है, अमेरिका को भी इस बात से आपत्ति है, मगर ये बात सही है। और रशिया कई बरसों से हमारी ये जो ज़रूरियातें हैं, हमारी जो सैन्य ज़रूरियातें हैं, वो पूर्ण करता आया है। तो रशिया भी एक हमारा बहुत ही अच्छा पार्टनर है। साथ ही में यहाँ यूएस इंडो पैसिफिक की बात करता है, इंडो पैसिफिक की ये जो पूरा क्षेत्र है और इसमें भारत नायक बन सकता है, भारत नायक। तो ये सारे नजरिए से एक ही निष्कर्ष निकल सकता है कि भारत की भावी नीति संतुलित नीति होनी चाहिए। भारत रशिया के साथ भी संबंध रखना चाहिए भारत को, वहीं भारत को अमेरिका के साथ भी संबंध रखने चाहिए। प्लस यहाँ भारत के लिए कितनी जो है धर्म संकट की स्थिति उत्पन्न होती है, आप देख सकते हैं कि जो विदेश नीति है भारत की, विदेश नीति ये कैसी है। सर्वप्रथम तो हमें हमारे नेबर के साथ एंगेज करना पड़ता है। नेबर यानी कि यहाँ हम लोग चीन की ही बात करेंगे, भले कितना सारा हमारा नेबर हो, कितने सारे झगड़ाखोर हो, मगर हम लोग यहाँ मात्र और मात्र चीन के ऊपर फोकस करेंगे। तो सबसे प्रथम तो हमें हमारे बॉर्डर के ऊपर एंगेजमेंट करना होता है चीन के साथ, प्लस हमें यूएस को भी समर्थन देना पड़ता है। यूएस को समर्थन किन किन मुद्दों पर, जहाँ यूएस की जो ताकत है उसको चुनौती मिल रही है प्रशांत क्षेत्र में, जो विशाल प्रशांत क्षेत्र है उसके ऊपर आज चीन अपना प्रभुत्व जमाने की कोशिश कर रहा है, प्रयत्न कर रहा है, तो हमें उसको लेके भी यूएस का साथ देना होगा और जो चीनी गतिविधियाँ हैं पैसिफिक ओशन में उसको चेक करना होगा, उसका विरोध करना होगा, उसका सार्वजनिक रूप से विरोध करना होगा, मीडिया में विरोध करना होगा। ठीक है, तो हमारे सामने धर्म संकट है। एक तो हमें हमारी, हमारा जो बॉर्डर मैनेजमेंट है, जो सीमा प्रबंधन है चीन के साथ, जो हमारा पड़ोसी है, वो भी करना होगा, साथ ही में हमें यूएस के साथ भी खड़ा रहना होगा विशाल जो प्रशांत क्षेत्र है उस मुद्दे को लेके। तो यहाँ भारत के लिए एक धर्म संकट की स्थिति जो है उत्पन्न हो सकती है। साथ ही यहाँ भारत के लिए नहीं, पूरे विश्व के लिए अब चिंता जो है वो आने वाले भविष्य में कई गुना बढ़ने वाली है और इसके प्रमाण भी हमारे सामने है, जिसका एक उदाहरण मैं आपको देता हूं। देखिए, पिछले साल यूएस कांग्रेस में एक रिपोर्ट प्रदर्शित की गई और ये रिपोर्ट थी मिलिट्री एंड सिक्योरिटी डेवलपमेंट के ऊपर। सिक्योरिटी डेवलपमेंट, इसमें कहा गया था, यूएस की संसद में कहा गया था, तो आप समझ सकते हैं कि ये रिपोर्ट की विश्वसनीयता, यह अहवाल की कितनी होगी। तो वहाँ कहा गया था और उसमें दावा किया गया है कि जो अमेरिका का जो प्रभाव था, जो रुतबा था पूरे विश्व में, वो रुतबा अब धीरे-धीरे खत्म होने वाला है। पहले क्या होता था, समुद्र में अगर अमेरिका का जहाज तैर रहा है तो सामने वाले देश, सामने वाले देशों की कई सारी एजेंसियां यूएस का फ्लैग देखते ही उसे पूछने की हिम्मत नहीं करती थी कि भाई आप यहाँ क्या कर रहे हो, ये पानी हमारा है तो आप यहाँ क्या कर रहे हो। कोई देश की इतनी हिम्मत नहीं होती थी, मगर अब ये हिम्मत जो है की जा रही है कई देशों के द्वारा, और उसमें सर्वप्रथम है चीन। चीन पूरे प्रशांत क्षेत्र में अमेरिका का प्रभुत्व खत्म करना चाहता है, प्रभुत्व खत्म करना चाहता है, जो अपने आप में एक बहुत ही चिंताजनक बात है। और इस अहवाल से पूरे अमेरिका में भी जो है एक, एक अशांत सा माहौल जो है वो क्रिएट हो गया है। ठीक है, और वहाँ के जो स्टेटसमैन है वो भी चीन के इस प्रभुत्व को खत्म करने के लिए कार्यशील हो चुके हैं। भारत को अब नायक बनाने की बात है, क्योंकि भारत एक ही ऐसा है पूरे एशिया क्षेत्र में जो चीन को टक्कर दे सके, चीन के सामने खड़ा रह सके। तो इसीलिए यूएस के द्वारा भी भारत को प्रमोट किया जा रहा है। तो ये बात रही नॉन फिनेंशियल स्पीयर की। अब हमें बात करनी है फिनेंशियल स्पीयर की कि वित्तीय दुनिया में चीन जो है उसका प्रभुत्व क्या है या अन्य देशों का उसके सामने क्या हाल है। तो शुरू करेंगे। संभव है कि जो चीनी पैसा है या उसकी जो करेंसी है जिसे रेमिनबी कहा जाता है, तो कहा जाता है कि संभवतः ये ग्लोबल रिजर्व करेंसी बन सकती है, जो आज स्थान यूएस डॉलर का है। वो कल को बहुत ही नजदीक के भविष्य में वो स्थान चाइनीज रेमिनबी ले लेगा। चाइनीज रेमिनबी वो लेने की आशंका है। तो ये भी एक बहुत ही गंभीर समाचार है। ये आमतौर पे जो अमेरिका की जो सुप्रीमेसी है उसके सामने प्रत्यक्ष खड़ा सवाल है कि क्या अमेरिका जो पिछले सौ साल पहले जितना सक्षम था, जितना शक्तिशाली था, क्या उतना ही शक्तिशाली आज है? ठीक है, तो ये एक सवाल है। साथ ही यहाँ यह भी कहा गया है कि जो डिजिटल करेंसी है, हमें मालूम है कि हम लोग यह डिजिटल समय में, डिजिटल युग में हम लोग जी रहे हैं, तो यहाँ डिजिटल करेंसी का व्याप भी दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। जैसे हम लोग बिटकॉइन वगैरह करेंसी से वाकिफ होते हैं, तो यहाँ डिजिटल करेंसी में भी ई युआन का दबदबा बन सकता है और जो अमेरिका बेस्ड बिटकॉइंस है उनकी मार्केट बहुत ही जो है खराब हो सकती है, खत्म हो सकती है। साथ ही जो B R I, belt and road initiative, जो बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है चीन की, आक्रामक भी है और महत्वाकांक्षी भी है। हालांकि इसकी आक्रामकता फिलहाल देखने को नहीं मिलती, मगर अगर हम चीन के माइंडसेट को पढ़े, अगर चीन के उद्देश्यों को हम लोग बहुत ही नज़दीक से उसका अभ्यास करें, तो हमें मालूम पड़ेगा कि यह बी आर आई मात्र और मात्र महत्वाकांक्षी नहीं, मगर उसके साथ साथ आक्रामक भी है। तो इसलिए मैं यहाँ यही बोलूँगा कि जो बी आर आई है, जो आक्रामक है और महत्वाकांक्षी है, इसके जो सारे सभ्य देश है, सभ्य देश वे चीन के साथ ट्रांजैक्शन करने में, लेन देन करने में, चीज वस्तु की आपले करने में जो करेंसी यूज करते हैं वो करेंसी रेमिनबी यूज करते हैं। They are not using US dollar. भले ही वो यूरोप का देश हो, भले ही वो मध्य एशिया का देश हो, या भले ही वो एशिया का देश हो या दक्षिण एशिया का देश हो, मगर वो उपयोग करता है Chinese renminbi while doing transaction with China. ठीक है, तो ये अपने आप में डॉलर की जो प्रतिष्ठा है उसको खत्म करने की बात है। साथ ही अब ये भी संभव है कि धीरे धीरे ये जो सारे सभ्य देश है वो अपने आंतरिक लेन देन के लिए भी रेनमिनबी का उपयोग करेंगे। So they will boycott the use of US dollar itself. तो ये भी एक बहुत ही खतरनाक बात है और इससे हमें काफ़ी सारी सीख भी लेनी चाहिए। साथ ही में एक समाचार भी यहाँ प्रदर्शित हुए हैं जिसके तहत ऐसा कहा जाता है कि इतिहास में पहली बार, इतिहास में पहली बार जो फॉर्च्यून की लिस्ट आती है, फॉर्च्यून मैगजीन है, बहुत ही प्रतिष्ठित मैगजीन है, और उसकी जो लिस्ट आती है ग्लोबल 500, ये सूची होती है। किसकी सूची होती है? कंपनियों के नाम की, कंपनियों के नाम। तो इसमें जो रेवेन्यू के आधारित जो सूची है कि जो कंपनियां जो रेवेन्यू के आधार पर, अपनी आय के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी कंपनियां हैं, ऐसी 500 कंपनियों के, पहली 500 कंपनियों की यह जो सूची है, उसके जो नाम है, उसमें इतिहास में पहली बार सबसे ज्यादा चीन में बसी कंपनियों के नाम है, बसी कंपनियां, जिसमें हांगकांग का भी समावेश हो जाएगा। तो ये परिस्थिति है जो आज दिन तक इस लिस्ट में प्रभुत्व यूनाइटेड स्टेट्स का था, मगर आज दुर्भाग्यवश ये प्रभुत्व भी चीन ने यूएस के पास से ले लिया और सबसे बड़ी कंपनियों में सबसे ज़्यादा कंपनी आज चीनी स्थित है, साथ में हांगकांग की भी जो है यहाँ गिनती की जाती है। साथ ही China ने यूरोपियन यूनियन और मध्य एशिया के साथ भी बहुत ही गाढ़ संबंध बना लिए हैं और कई सारे जो है एग्रीमेंट्स भी कर लिए हैं बेस्ड ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी कि कई सारे इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट, या आप कह सकते हैं इसे निवेश समझौती। तो अब चीन अपना पैर यूरोप में भी रख रहा है, मध्य एशिया में भी रख रहा है, और हमें यह भी मालूम है कि अब वर्तमान समय में यूरोपियन यूनियन और अमेरिका साथ में नहीं चलने वाला है। उन लोगों के बीच में भी कई सारी जो है कई सारे वैचारिक युद्ध भी चल रहे हैं। तो इसका लाभ हाल चीन ले रहा है और चीन अपने पैसों के दम से यूरोपियन यूनियन के साथ भी कई सारे प्रकार की समझौतियाँ कर रहा है। यूरोपियन नेशंस के साथ, वहाँ के देशों के साथ बीआरआई पर भी समझौता चीन ने किया हुआ है। तो ये भी एक बहुत ही गंभीर बात है। साथ ही हमें मालूम है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो कि चीन के नेतृत्व में चल रही है, भारत भी उसका हिस्सा है, ठीक है। तो ये जो एडीबी है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसके सभ्य देश सौ से अधिक है, सभ्य देश सौ से अधिक। आज ये Asian development bank United Nation का second biggest source of fund बन गया है, सोर्स ऑफ फंड, यानी कि बहुत ही बड़े पैमाने पर आज एशियन डेवलपमेंट बैंक, यानी कि पर्दे के पीछे China है मगर एशियन डेवलपमेंट बैंक के नाम पर यूनाइटेड नेशन को फंड कर रहा है। तो यहाँ से भी अमेरिका का प्रभुत्व खत्म करने की बात है। और जब मैं बोलूँ कि अमेरिका का प्रभुत्व खत्म करने की बात है, तो यहाँ मात्र और मात्र अमेरिका में नहीं समझना है, अमेरिका और उसके एलाइड नेशंस की बात है। अमेरिका का प्रभुत्व खत्म हुआ तो उसके साथ उसके एलाइड नेशंस के भी प्रभुत्व खत्म होंगे। जैसे उदाहरण के रूप में भारत अमेरिका का एलाइड नेशन है, तो भारत का प्रभुत्व भी इनडायरेक्टली खत्म होना ही है, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। और यहाँ एक बात भी हमें सुनिश्चित करनी है कि इसका हमें सही उदाहरण डब्ल्यू एच ओ में देखने को मिला कि कैसे पूरी दुनिया को मालूम है कि जो नोवेल कोरोना वायरस है वो चीन के हुबेई प्रोविंस के वुहान शहर से आया है, वो पूरे विश्व को मालूम है। मगर चीन का इतना प्रभाव है आज के यूनाइटेड नेशन के ऊपर, उनकी संस्थाओं के ऊपर, कि डब्ल्यू एच ओ वो बोल नहीं पाया कि यस ये वुहान से आया है और चीन ही जवाबदार है इस कोरोना वायरस के फैलाव के लिए, ये डब्ल्यू एच ओ बोल नहीं पाया। तो इतना प्रभाव है और ये प्रभाव सारा फंड का है, धनराशि का, जिसे हम लोग हिंदी में धनराशि कहते हैं, ठीक है। तो ये परिस्थिति है। अब अगर भारत की बात करें कि भारत को यहाँ क्या करना चाहिए, तो भारत के पास दो तीन विकल्प है, जिसमें से सबसे प्रथम विकल्प इंडो पैसिफिक को प्रमोट करना, जो कि 2018 से ट्रंप प्रशासन के द्वारा इसमें जो है तेजी लाई थी, ये भारत के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। साथ ही क्वाड अमेरिका के नेतृत्व में जो चार देशों का समूह है, जो चार कॉमन विचारधारा शेयर करता है, कॉमन आइडियोलॉजी शेयर करते हैं और चीनी प्रभाव को खत्म करने की बात करते हैं, ठीक है, तो ये भी भारत के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। भारत में, भारत को इसमें जो है बहुत ही अच्छी तरीके से पार्टिसिपेट करना चाहिए। और आखिरी में एशियान, जो हमारे रीजनल इंपॉर्टेंस को बनाए रखेगा।
ठीक है, तो ये तीन विकल्प है भारत के लिए मुख्य रूप से कि इन तीन विकल्पों में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करके भारत चीन के प्रभाव को क्षेत्र में तो क्षेत्र में तो करना ही है खत्म, मगर विश्व में भी करना है, भारत के पड़ोस में भी करना है। ठीक है, तो ये पूरी बात है जिसके तहत हमने आज यह जो पूरा सिनेरियो है पूरे मल्टीपोलर वर्ल्ड का, वो देखने का प्रयास किया, जहां हमने चीन का प्रभाव भी देखा, कैसे अमेरिका का प्रभाव खत्म हो रहा है वो भी देखा, और अमेरिका के साथ कैसे उसके अलाइड नेशन, उदाहरण भारत जैसे देशों का प्रभाव खत्म करने की चीन की खतरनाक योजना है। अब वक्त है आज के सवाल का, तो देखते हैं निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्य वाक्यों को चुने। सर्वप्रथम, बीआरआई के सभ्य देशों चीन के साथ लेन देन में यूएस डॉलर का उपयोग कर रहे हैं। दूसरा वाक्य, इस साल फॉर्च्यून ग्लोबल 500 कंपनियों की सूची में रेवेन्यू की तौर पे या रेवेन्यू आधारित अधिकांश कंपनियां चीन में स्थित है। तीसरा वाक्य, चीनी नेतृत्व वाली Asian Development Bank United Nation का दूसरा सबसे बड़ा धनराशि का स्रोत है। नीचे हमारे सामने ऑप्शन भी दिए गए हैं, जिसके मुताबिक ऑप्शन ए केवल दो और तीन, ऑप्शन बी केवल एक, ऑप्शन सी केवल तीन और एक, एंड ऑप्शन डी केवल एक और दो। आपको यह सवाल का सही जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। हमारी तरफ से इसका सही जवाब इस सेशन के प्रीमियर होने के कुछ घंटों में कमेंट सेक्शन में ही पिन अप किया जाएगा। प्लस आज के लिए इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संपादकीय लेख के साथ, अगले महत्वपूर्ण विश्लेषण व अभ्यास के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Growth Mount UPSC.